नमस्कार दोस्तों, Bhatner IAS YouTube channel पर स्वागत है आपका। मैं नविंदर सिंह आपको पढ़ाने जा रहा हूं इतिहास, जिसमें आज हम देखेंगे लोधी वंश पढ़ रहे हैं। पिछले कुछ समय से हमने लोधी वंश को पढ़ा है। आज हम देखेंगे लोधी वंश का पतन और बाबर के आक्रमण के बारे में उसकी जो जानकारी है वो प्राप्त करेंगे। और दूसरा हम देखेंगे जो सल्तनत काल का प्रशासनिक व्यवस्था है वह किस प्रकार से थी, तुर्कों की जो प्रशासनिक व्यवस्था है कैसी थी, उसके बारे में भी हम आज जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए आज हम देखते हैं लोधी वंश का पतन व बाबर का आक्रमण। पिछली कक्षा में पढ़ा हमने दोस्तों, जब इब्राहिम लोधी था, इनका अंतिम शासक कौन रहता है लोधी वंश का हम देखेंगे अंतिम शासक रहता है, अंतिम सुल्तान की बात करें तो वो रहेगा इब्राहिम। और पिछली क्लास में हमने देखा जो इब्राहिम है वह अपने अफगान सरदारों पर, अफगान जो सरदार थे उन पर संदेह करने लगा था, उनको संदेह की दृष्टि से देखता था। और अपने एक सरदार आजम हुमायूं शेरवानी को क्या करता है, वो कारागार में डाल देता है। तो उसका पुत्र है जो इस्लाम खां, वह युद्ध पर उतारू हो जाता है, विद्रोह खड़ा कर देता है कड़ा में। और विद्रोह खड़ा करने के बाद क्या है, मुसीबत आ जाती है युद्ध तक। अब उनके मध्य युद्ध भी होता है और बहुत से अफगान सरदार दोनों तरफ से इकट्ठा हो जाते हैं, एक दूसरे के रिश्तेदार बड़े बड़े वीर योद्धा हैं जो अफगानों में, वो आ जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, इब्राहिम लोदी इस युद्ध में विजित होता है और इस्लाम खां जो वो मारा जाता है। बहुत दुर्गति होती है अफगानों की, बहुत से वीर योद्धा इस युद्ध में समाप्त हो जाते हैं। एक प्रकार से हम देखें तो अफगानों के जो किला अब तक बना था उसके जो स्तंभ थे वो खोखले हो चुके थे। उसके बाद देखें ये मारा गया तो अब क्या होने लगा, कंडीशनें या स्थितियां उल्टी हो गई। अब अफगान जो सरदार थे वो इब्राहिम लोदी को शंका की दृष्टि से देखने लगे। तो होता क्या है उस समय हम देखेंगे, सबसे पहले तो हम मैप पे देखेंगे, यहाँ हम देखेंगे यह दिल्ली का क्षेत्र है लगभग यहाँ पर, और यहाँ देखें तो आगरा का क्षेत्र है, और यह गजनी का या समरकंद का जो क्षेत्र है यहाँ पर रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर हम देखेंगे पंजाब का क्षेत्र आ जाता है, वो पंजाब का क्षेत्र है, भारतीय पंजाब और पाकिस्तान का पंजाब है जो वर्तमान में हम देखेंगे तो यहाँ पर पंजाब का क्षेत्र रहता है। कौन सा? पंजाब का, पंजाब का। और यहाँ पर बाबर था, बाबर था। ये दिल्ली का क्षेत्र आ जाता है और ये आता है आगरा का। और यहाँ पर था इब्राहिम, इब्राहिम आगरा में था। अब लोधियों की राजधानी आगरा बन चुकी थी। तो यहाँ पर ये जो क्षेत्र है बंगाल का क्षेत्र है। कौन सा क्षेत्र है? बंगाल का क्षेत्र। अब स्थितियां उल्टी हो गई थी। हुआ क्या कि जो अफगान सरदार थे, हम देखेंगे जो अफगान सरदार थे, उन्हें क्या होने लगा, इब्राहिम जो लोधी है, इब्राहिम लोधी पर क्या होने लगा, उन्हें संदेह होने लगा। अब इब्राहिम लोधी पर जब उन्हें संदेह होने लगा तो पूर्व का क्षेत्र है, यहाँ पे हम देखेंगे दरिया खान, ये बंगाल है, बंगाल का शासक उस समय था दरिया खान। दरिया खान वह खाने जहां लोधी, खाने जहां लोधी कौन था? एक तो दरिया खान और खाने जहां लोधी के द्वारा क्या कर दिया जाता है, बंगाल में विद्रोह कर दिया जाता है, विद्रोह कर दिया जाता है। अब विद्रोह को कौन दबाएगा? सल्तनत का जो सुल्तान इब्राहिम है। और इसके लिए वो क्या कहेगा, अपनी जो उसका सूबा है, अक्ता है, पंजाब का क्षेत्र है, यहाँ का जो सूबेदार है या अक्तादार है वो कौन रहेगा? दौलत खां लोधी। पंजाब के क्षेत्र में था दौलत खां लोधी था। और वह सहायता मांगता है, दौलत खां लोधी थे, अपने अक्ता से सैनिक सहायता मांगता है। लेकिन जो अफगान सरदार हैं वो शंकित थे, तो दौलत खां लोधी ने स्वयं आने के बजाय अपने पुत्र को यहाँ पर भेज दिया आगरा में। अब इसके पास उसने संदेशा भेजा कि इधर पूरब में जो है विद्रोह हो गया है और आप मेरे पास सेना भेजिए आगरा में और इस विद्रोह को दबाना है। तो होता क्या है, दौलत खां स्वयं नहीं आता और अपने पुत्र को भेज देता है। कहाँ पे? आगरा। आगरा अपने पुत्र को भेज देता है। लेकिन इसके पुत्र के साथ यहाँ पर जो व्यवहार है इब्राहिम का कुछ अच्छा नहीं था। यहाँ पर जब इसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता तो ये वापस चला जाता है। वापस कहाँ चला जाता है? पंजाब चला जाता है। अब जब पंजाब चला जाता है और अपने पिता को कहता है कि इब्राहिम का कुछ सिस्टम उसे अच्छा नहीं लग रहा, उसकी कुछ नियति मुझे साफ नहीं लग रही, तो इब्राहिम लोधी के शक तो पहले ही उन्हें था, तो दौलत खां जो <clears throat> Lodhi है वो इसकी सहायता करने के बजाय इब्राहिम की क्या करता है, सहायता करने के बजाय निमंत्रण भेज देता है बाबर को। किसे भेज देता है निमंत्रण? बाबर को निमंत्रण भेज देता है भारत पर आक्रमण करने का।
और यहाँ पर एक और था दौलत खां लोधी, इन्हीं का था एक, यहाँ पर हम देखेंगे आलम खां लोधी। यह गुजरात का क्षेत्र है, गुजरात का क्षेत्र है। गुजरात के शासक के यहाँ शरण ले रखी थी किसने? आलम खान लोधी ने। अब आलम खान लोधी भी क्या करता है, बाबर को भारत पर आक्रमण करने का निमंत्रण भेजता है। अब दोनों ने भेज दिया निमंत्रण, क्योंकि उन्हें पता था इब्राहिम को अब सत्ता से हटाना पड़ेगा, क्योंकि वह अफगान सरदारों के लिए एक खतरा बना हुआ था। अब जब दोनों का संदेशा बाबर को मिलता है तो बाबर क्या था, बाबर तो पहले से क्या बैठा था, बाबर तो पहले से ही यहाँ पर तैयार बैठा था, क्योंकि वह मध्य एशिया में उज्बेकों से मुंह की खाए हुए बैठा था, शैबानी खां से बार बार परास्त हो रहा था। तो उसके लिए एक ही रास्ता बचा था, स्वयं का वर्चस्व स्थापित करने के लिए, स्वयं को साबित करने के लिए यही रास्ता था, और ये रास्ता उसको खुलता हुआ यहाँ पर नजर आता है। तो बाबर क्या करता है, 1525 में कहाँ से चलता है, काबुल से चलता है। किधर? भारत आक्रमण के लिए, भारत पर आक्रमण करने के लिए। अब बाबर जो है काबुल से निकल पड़ा है भारत पर आक्रमण करने के लिए, और कब पहुंचता है? 12 अप्रैल 1526 ईस्वी को युद्ध होता है पानीपत का। पहुंचता कहाँ है? पानीपत के मैदान में। अब बाबर कहाँ आएगा? काबुल से चला, पानीपत के मैदान में आ डटता है। तो इब्राहिम लोदी जो है अपनी सेना के साथ कहाँ आता है? पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी भी आ जाता है। अब दोनों के मध्य क्या होता है, एक तो हो गया इब्राहिम लोदी और दूसरा कौन हो गया? बाबर। अब इन दोनों के मध्य युद्ध होता है, और युद्ध में विजय किसकी होती है? इसमें बाबर जो है विजित होता है। बाबर क्या है? बाबर पानीपत के युद्ध में क्या होता है? विजेता बनता है। और जो इब्राहिम लोदी है, इब्राहिम लोदी क्या होता है? इस युद्ध में परास्त हो जाता है। और इब्राहिम लोदी परास्त ही नहीं होता, होता क्या है, बड़ी बहादुरी के साथ लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हो जाता है। अब देखें तो सल्तनत काल में एक ऐसा शासक सुल्तान जो युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया या वीर गति को प्राप्त हुआ, ऐसा प्रथम शासक रहा सल्तनत काल का इब्राहिम लोदी। तो इब्राहिम लोदी यहाँ पर वीर गति को प्राप्त होता है या लड़ता हुआ मारा जाता है। और इसी के साथ ही इब्राहिम लोदी जब मरता है तो इसी के साथ ही जो सल्तनत युग है वो समाप्त हो जाता है। अफगानों का शासन भी समाप्त हो जाता है, लोधियों का जो शासन है वो भी समाप्त हो जाता है। साथ ही साथ क्या होता है, सल्तनत जो युग है उसकी भी यहाँ पर समाप्ति हो जाती है। तो इस प्रकार से हम देखेंगे सल्तनत काल का यहाँ पर एंड हो जाता है। इसके बाद हम देखेंगे सल्तनत काल की जो प्रशासनिक व्यवस्था है, उनके प्रशासनिक सुधार हैं, किस प्रकार से जो तुर्क थे भारत पर आए और भारत पर आकर उन्होंने अपना शासन का संचालन किया, उन्होंने किस किस मुसीबतों का सामना किया, तो वह भी हम देखेंगे। लेकिन फिर से एक बार हम इसे रिपीट कर लें कि होता क्या है उस समय में। सबसे पहले हम देखेंगे जो अफगान सरदार थे वो क्या हैं, शंकित हो उठते हैं इब्राहिम लोदी के प्रति। तो होता क्या है उस समय में, जो बंगाल का क्षेत्र है पश्चिम दिशा में और पूर्व दिशा में, तो बंगाल में दरिया खां और खानी जहां लोधी क्या करते हैं, विद्रोह कर देते हैं, दोनों विद्रोह कर देते हैं। इस विद्रोह को दबाने के लिए जो इब्राहिम लोदी है आगरा से संदेशा भेजता है, कहाँ, पंजाब का जो अख्तादार है दौलत खां लोधी, इसके पास भेजता है। अब दौलत खां लोधी है पहले ही डरा हुआ था, उसने स्वयं ना आकर सहायता ना कर अपने पुत्र दिलावर खान को भेजा। अब दिलावर खान इब्राहिम के पास आता है आगरा में और इसके साथ उचित व्यवहार नहीं होता, तो वह वहाँ से चला जाता है और अपने पिता दौलत खान लोधी को आगाह करता है कि वहाँ मुझे सब कुछ ठीक नहीं लगा। तो वहाँ उन्होंने इसकी हेल्प करने के बजाय, सहायता करने के बजाय, आगरा आने के बजाय क्या किया, पीछे समरकंद की तरफ, काबुल की तरफ, अफगानिस्तान की तरफ जाना अच्छा समझा। तो उस तरफ इन्होंने बाबर को निमंत्रण दे भेजा भारत पर आक्रमण करने के लिए। अब भारत पर आक्रमण करने के लिए उन्होंने निमंत्रण दे भेजा तो बाबर पहले से ही तैयार बैठा था और इधर गुजरात में शरण लिए और बैठा था एक गुस्ताख, हम देखेंगे दुष्ट व्यक्ति आलम खां। आलम खां भी बाबर को न्योता दे रहा था कि वह भारत पर आक्रमण करे और इब्राहिम लोदी से उनका पिंड छुड़ाए। तो बाबर ऐसा निमंत्रण पाकर पहले से ही तैयार था और 1525 ईस्वी में काबुल से अपनी कुछ सैनिक टुकड़ी लेकर भारत की तरफ निकलता है आक्रमण के लिए और 1526 ईस्वी में पानीपत के मैदान में डट जाता है। और उधर से इब्राहिम लोदी भी आता अपनी सेना लेकर के। और हम देखेंगे 12 अप्रैल 1526 में पानीपत के मैदान में बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य क्या होता है, युद्ध होता है, भीषण युद्ध होता है, जिसमें इब्राहिम लोदी जो है बहादुरी के साथ लड़ता हुआ मारा जाता है। और हम देखेंगे उसके मारे जाने के बाद जो लोधी वंश है, जो सल्तनत युग है, उसका पतन हो जाता है और लोधियों का भी यहाँ पर हमें पतन देखने को मिलता है, जिससे एक नए राजा की नींव पड़ती है मुगल वंश की। और मुगल वंश हम आगे पढ़ेंगे जब हमारा प्रशासनिक व्यवस्था वगैरह समाप्त हो जाएगी। तो इससे पहले हम देखते हैं यहाँ पर सल्तनत काल की प्रशासनिक व्यवस्था। हम देखेंगे सल्तनत युग का प्रशासन। प्रशासन में हम सबसे पहले पढ़ेंगे उनका जो केंद्रीय प्रशासन, केंद्रीय प्रशासन। उसके बाद हम देखेंगे प्रांतीय प्रशासन, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे उनका राजस्व प्रशासन और उनका जो सैनिक प्रशासन है। मोटा रूप में हम देखें तो 3-4 प्रकार का प्रशासन था, लेकिन उसके बारे में हम देखेंगे जितने भी उनकी प्रशासनिक इकाइयाँ थी सभी के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे स्थानीय प्रशासन और उसके बाद हम यहाँ पर देखें तो राजस्व व सैन्य प्रशासन था। सबसे पहले तो हम देखेंगे इनका जो केंद्रीय प्रशासन है, केंद्रीय प्रशासन, केंद्रीय प्रशासन जो है किस प्रकार था, किस प्रकार का रहता है। सबसे पहले हम देखेंगे जो दिल्ली सल्तनत है, इसमें हमें देखने को मिलता है यह धर्मनिरपेक्ष राज्य नहीं था। क्या नहीं था? दिल्ली सल्तनत क्या है, एक धर्मनिरपेक्ष नहीं थी। दूसरा, इन्होंने एक विशेष धर्म को महत्व दिया। क्या किया इन्होंने? एक विशेष धर्म को महत्व दिया, यानी उसे राजधर्म की भांति माना, और वह धर्म था इस्लाम धर्म। कौन सा था? इस्लाम धर्म। अब इनके जो कानून होते थे दिल्ली सल्तनत के, इस्लाम धर्म के अनुसार होते थे, जिसमें हम देखेंगे शरीयत का जो है महत्व रहता है। किसका महत्व रहता है? शरीयत का महत्व रहता है, जिसे हम इस्लामिक कानून भी कह सकते हैं, इसका महत्व रहता है। और हम देखेंगे शरीयत के अधीन ही शासन होता था। जैसे हम देखें जो खलीफा है, जो खलीफा है, खलीफा भी क्या होते थे? शरीयत के ही अधीन होते थे। और दूसरा हम देखेंगे जो सुल्तान है, सुल्तान भी क्या होता था? शरीयत के अधीन ही क्या करता था? शासन करता था। और वास्तविक रूप से देखा जाए तो ये दोनों क्या थे? धर्म के प्रमुख नहीं थे। धर्म के क्या नहीं थे? धर्म के प्रमुख अधिकारी नहीं थे। और ये दोनों ही शरीयत के अधीन शासन करते थे। किसके अधीन शासन करते थे? शरीयत के अधीन ही शासन करते थे। और फिर से हम यहाँ पर देखें, जो खलीफा के अधीन इन्होंने शासन किया सुल्तानों ने, तो उनमें हम देखें कुछ एक शासक को छोड़कर सभी ने खलीफा के अधीन या शरीयत के अनुसार ही शासन किया। हम देखेंगे अलाउद्दीन खिलजी जो है, कौन? अलाउद्दीन खिलजी को छोड़कर। और दूसरा हम देखेंगे इसने खलीफा का सहारा नहीं लिया, इसने खलीफा या इस्लाम धर्म का सहारा नहीं लिया। एक मुबारक खिलजी था, मुबारक शाह खिलजी, इसने तो स्वयं को ही खलीफा कहा, स्वयं को क्या कहा? खलीफा कहा। यानी शरीयत से कुछ हटके थे इन दो सुल्तानों के नियम। मोहम्मद बिन तुगलक है, उसने भी कुछ हद तक यहाँ पर उलेमा वर्ग और इनका और जो इस्लामिक धर्म है इनका राजधर्म से या राजनीति से कोई संबंध नहीं रखा। और ऊपर हमने देखा जैसे खलीफा सुल्तान के अधीन शासन करता था, दिल्ली के सभी शासक जो थे लगभग इसी प्रकार के थे, लेकिन ऐबक, मुबारक शाह और अलाउद्दीन खिलजी को छोड़कर खलीफा के अधीन ही शासन करते थे। फिर यहाँ पर हम देखेंगे जनता में किसका प्रभाव था, हम देखेंगे जो यहाँ की प्रजा थी, सल्तनत की प्रजा थी या इस्लाम धर्म को मानने वाले थे, या यहाँ की जो जनता थी उनका विश्वास किसमें था? उलेमा वर्ग में। उलेमा वर्ग में प्रजा का जो था विश्वास रहता है। अब प्रजा का इनमें विश्वास है तथा प्रजा को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए जो सल्तनत काल के सुल्तान होते थे वो क्या करते थे? उलेमा के प्रति वफादारी दिखाते थे ताकि वह प्रजा का विश्वास प्राप्त कर सके, प्राप्त कर सके। वह नाम मात्र का ही प्रधान मानते थे खलीफा को, खलीफा को उतना महत्व नहीं देते थे। इल्तुतमिश ने भी नहीं दिया। लेकिन उस समय नवस्थापित तुर्की राज्य था, उसकी मजबूरी थी खलीफा से शासन की स्वीकृति प्राप्त करना। तो इस प्रकार से हम देखेंगे इनका जो शासन है वो कैसा था, फिर से हम देख लेंगे थोड़ा। केंद्रीय प्रशासन पहले हम बात करें तो प्रशासन के मुख्य चार भाग हैं, चार रूपों में इसे बांटा गया है। पहला केंद्रीय प्रशासन, प्रांतीय प्रशासन, स्थानीय प्रशासन, राजस्व व सैन्य प्रशासन। उसमें हम देखेंगे सबसे पहले क्या रहता है केंद्रीय। केंद्र में हम देखेंगे दिल्ली इनकी राजधानी थी। दिल्ली में हम देखेंगे जो सल्तनत युग है यहाँ धर्मनिरपेक्ष राज्य नहीं था और विशेष धर्म को यहाँ पर महत्व दिया था, वो था इस्लाम धर्म, जिसे राजधर्म माना गया। लेकिन हम देखें तो इसका व्यवहार में प्रभाव संभव नहीं हो सका सल्तनत में इस्लाम धर्म का, क्योंकि बहुसंख्यक जो लोग थे, बहुसंख्यक जो जनता थी वो क्या थी, हिंदू थी। और यहाँ पर इन्होंने एक नया राज्य स्थापित किया था। तो इस्लाम धर्म के अनुसार यहाँ पर शरीयत को महत्व दिया जाता था और शरीयत को महत्व दिया जाता था तो शरीयत के अधीन ही सुल्तान व खलीफा जो था वो शासन करते थे। लेकिन ये दोनों ही धार्मिक प्रमुख नहीं कहे जा सके वास्तव में। तो इसके अधीन इन्होंने शासन किया और ज़्यादातर शासकों ने खलीफा के अधीन ही शासन करते थे। और कुछ एक को छोड़कर हम जैसे देखेंगे मुबारक शाह खिलजी, कुतुबुद्दीन मोहम्मद बिन तुगलक और दूसरा अलाउद्दीन खिलजी ने तो बिल्कुल भी उलेमा वर्ग और इस्लाम का सहारा नहीं लिया। लेकिन कहीं ना कहीं इन्हें प्रजा की सहानुभूति प्राप्त करने के लिए, जनता की सहानुभूति प्राप्त करने के लिए किसका विश्वास जीतना पड़ता था? उलेमा का, क्योंकि प्रजा और जनता जो है यहाँ की उलेमा में विश्वास करती थी। इसलिए उलेमा के प्रति वफादारी या विश्वास किसको दिखाना पड़ता था? सुल्तान को दिखाना पड़ता था, ताकि वह प्रजा की सहानुभूति या विश्वास जीत सके। तो इस प्रकार से था। इसके बाद हम देखेंगे सल्तनत काल का जो केंद्रीय प्रशासन किस प्रकार से चला, इसका प्रधान कौन रहा। तो सल्तनत काल में केंद्रीय प्रशासन का जो प्रधान रहता था वो सुल्तान ही होता था। अब केंद्रीय प्रशासन में हम देखेंगे सुल्तान को, ये क्या होता था? केंद्रीय प्रशासन का प्रधान रहता है। अब केंद्र का <clears throat> जो पूरा प्रशासन है, जो राज्य का जो प्रशासन है, वो किसके इर्द गिर्द घूमता है? सुल्तान के इर्द गिर्द घूमता है। सुल्तान क्या था? प्रशासन की धुरी रहता है सल्तनत काल में। तो यहाँ पर हम देखेंगे अब सुल्तान का पद है तो वो क्या था? निश्चित नहीं था, निश्चित नहीं था। यहाँ पर सुल्तान का पद है जो निश्चित नहीं था। यहाँ पर सुल्तान के निश्चित पद का कोई नियम नहीं था, इस नियम का क्या था, यहाँ पर अभाव था। लेकिन इल्तुतमिश ने कुछ हद तक संभव प्रयास किया कि उसके उत्तराधिकारी जो हैं, उसके जो उत्तराधिकारी हैं वो क्या बने, उसके वंशज ही बने। कुछ हद तक उसने प्रयास किया कि शासन जो है सल्तनत का उसे वंशानुगत किया जाए। लेकिन एक जो हम देखेंगे सुल्तान है वह अपने उत्तराधिकारी या अपने पुत्र को सुल्तान नियुक्त कर सकता था। सुल्तान जो होता था अपने पुत्र को उत्तराधिकारी नियुक्त कर सकता था, नियुक्त कर सकता था। कई बार क्या होता था, ये उत्तराधिकारी क्या हो जाते थे, अयोग्य सिद्ध होते थे, अयोग्य सिद्ध हो जाते थे। तो ऐसी स्थिति में क्या होता था, जो राज्य के हम देखेंगे सरदार हैं जो या अमीर हैं, सरदार जो अमीर हैं, इनके द्वारा क्या किया जाता था, एक योग्य शासक चुनने के लिए, योग्य शासक चुनने के लिए एक निश्चित प्रणाली को अपनाया जाता था। यहाँ पर हम देखेंगे अपनी मर्जी से भी ये एक योग्य शासक नियुक्त कर सकते थे। यहाँ पर हम देखेंगे उत्तराधिकारी है जो पैतृक नियम इल्तुतमिश ने यहाँ पर बनाया, अगर उसका उत्तराधिकारी अयोग्य सिद्ध होता है तो सरदार और अमीर हैं जो शासक या सुल्तान नियुक्त करने की प्रणाली है उसके आधार पर एक योग्य शासक को या सुल्तान को नियुक्त कर सकते थे। लेकिन ज़्यादातर हमें सल्तनत काल में मिला है, जो सल्तनत काल का जो तख्त है, ये जो तख्त है इस पर विराजमान होने के लिए किसकी आवश्यकता होती थी, तलवार की नोक के आधार पर ही कोई व्यक्ति है इस तख्त को प्राप्त करता था। यानी शक्ति व बल प्रयोग से ज़्यादातर हमें मिला ये जो तख्त है उसे प्राप्त किया किसने, सल्तनत काल के सुल्तानों ने। तो इस प्रकार से इनका कोई जो सल्तनत काल के जो सुल्तान हैं उनका कोई निश्चित नियम नहीं था। तो दूसरा सबसे पहले तो हम देखेंगे जो नाइब है, एक पद था नाइब का, जिसे नाइब ए मुबालिक भी कहा जाता था। किस नाम से जाना जाता था, नाइब ए मुमालिक। ये जो पद था किसके बाद आता था, सुल्तान के बाद इस पद का महत्व था। किसका? नायब का। हम देखेंगे अगर सुल्तान कहीं ना कहीं कमजोर होता था, सुल्तान की स्थितियां अगर कहीं ना कहीं कमजोर हैं, तो इस पद का क्या होता था? महत्व बढ़ जाता था, महत्व बढ़ जाता था। फिर से हम देखेंगे जो नायब का पद है वो सुल्तान के पद के बाद आता है और इसे नायब ए मुबालिक भी कहा जाता था। लेकिन अगर सुल्तान कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ता है दिल्ली सल्तनत में, तो क्या होता था? इस पद का महत्व बढ़ जाता था। इसके बाद अगला पद देखेंगे हम, अगला विभाग जो है दीवाने विजारत। दीवाने विजारत, इस पद का जो प्रधान होता था वो कौन होता था? वजीर होता था। जो वजीर होता था वह राजा का क्या होता था? प्रधानमंत्री होता था, प्रधानमंत्री होता था। दूसरा वह क्या था? एक सुल्तान और प्रजा के मध्यम की कड़ी था। जो सुल्तान है और नीचे प्रजा है, प्रजा के मध्य की ये क्या था? एक मध्य की कड़ी था। और प्रमुख रूप से जो इसका कार्य है वो क्या था? प्रमुख रूप से हम इसका वजीर का कार्य देखें तो वो था वित्त विभाग को देखना, यानी कि वित्त विभाग था जो इसका यह अध्यक्ष रहता है, वित्त विभाग को देखना इसका मुख्य कार्य था। और राजस्व, जो राजस्व है इसका ध्यान रखना और राजस्व की वसूली करना, राजस्व की वसूली भी करता था। और जो व्यय होता था उसका भी ये ध्यान रखता था, जो व्यय होता था राज्य का उसका भी ये ख्याल रखता था। दूसरा हम देखेंगे जो सेना है, सेना पर खर्च होता है उस पर भी यह नियंत्रण रखता था। और यहाँ पर हम देखेंगे सैनिक जो खर्च है, सेना का खर्च है, जो राज्य का व्यय है, उन पर भी ये क्या करता था? नियंत्रण रखता था। और इसका एक कार्यालय भी है, दीवान तिजारत क्या था? दीवान का कार्यालय था। दीवान का कार्यालय क्या कहलाता था? दीवान तिजारत कहलाता था। फिर से हम इसके बारे में देखेंगे, जो दीवान ए विजारत है वह एक विभाग था, वित्त विभाग कह सकते हैं। तो दूसरा वजीर इसका प्रमुख प्रधान रहता है। जो सल्तनत काल में राजा का क्या था? प्रधानमंत्री रहता है और सुल्तान व प्रजा के मध्य की कड़ी का काम यह करता है। और दूसरा हम देखें राजस्व का निर्धारण करना, राजस्व की वसूली करना, और जो राज्य का व्यय है उसको नियंत्रण में रखना तथा जितना भी सेना पर खर्च होने वाला है, सैनिक खर्च है, उस पर नियंत्रण रखना या सैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति करना भी वजीर के हाथ में होता था। और दीवान तिजारत के नाम से एक कार्यालय होता था, वो किसका कार्यालय था? दीवान का कार्यालय था। दूसरा हम विभाग देखेंगे यहाँ पर दीवान ए आरिज।
यह क्या था? एक सैन्य विभाग था, सैन्य विभाग था। और इसका प्रधान क्या कहलाता था? दीवान आरिज का प्रधान जो था वो क्या कहलाता था? आरिज मुमालिक, आरिज मुमालिक। हम देखेंगे सल्तनत काल के जो प्रशासन है, भारत बहुत बड़ा देश था हिंदुस्तान उस समय, तो उसके प्रशासन के लिए चलाने के लिए बहुत से सूझवान अधिकारियों की आवश्यकता रहती है। तो इनका जो प्रशासन है बहुत ही अच्छा वह सुदृढ़ था। और दीवान आरिज यह पद जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा की जाती है? हम देखेंगे बलबन के द्वारा। पीछे भी हम पढ़ चुके हैं। इस पद की जो, इस विभाग की जो स्थापना है किसके द्वारा की गई? बलबन के द्वारा की गई थी। और इसका कार्य क्या था? इसका कार्य था जो सेना है, जो सैनिक कार्य है, उनकी देखरेख करना, उनकी देखरेख करना तथा जो सैनिक है उनका हुलिया नोट रखना या हुलिया नोट करना तथा घोड़ों को जो दागने की व्यवस्था है, दागने की व्यवस्था है, इसी के द्वारा ही बनाई जाती थी। और हम देखेंगे आरिज मुमालिक जो दीवान आरिज पद है एक सैन्य विभाग था, इसका प्रधान कौन था? आरिज मुमालिक था। और इसकी स्थापना किसके द्वारा हुई थी? बलबन के द्वारा। हम देखेंगे यहाँ पर इसकी स्थापना होती है। फिर दूसरी बात हम देखेंगे जो आरिज मुमालिक है वह राज्य का सेनापति नहीं था। क्या नहीं था? राज्य का सेनापति, सेनापति नहीं था। वह तो क्या था? एक आरिज मुमालिक यानी कि मंत्री पद था, न कि एक सेनापति। मोटे तौर पर देखें तो सेना जो होती थी सल्तनत काल में, उसका सेनापति, महासेनापति कौन होता था? सुल्तान ही होता था। इसके बाद जो अगला पद है हम देखेंगे दीवान इंशा। दीवान इंशा एक पत्राचार मंत्रालय था। क्या था? पत्राचार, पत्राचार मंत्रालय रहता है, मंत्रालय, ठीक है। और इसके प्रधान की बात करें तो यहाँ पर हम देखेंगे इसका प्रधान कौन रहेगा? दबीर मुमालिक, दबीर मुमालिक, मुमालिक जो है इसका प्रधान रहेगा। और इसके कार्यों की बात करें तो हम देखेंगे जो सुल्तान द्वारा संदेश तैयार होते थे, हम देखेंगे यहाँ पर जो सुल्तान के आदेश होते थे उन्हें क्या किया जाता था, इस दबीर मुमालिक द्वारा अन्य विभागों में भेजा जाता था, अन्य विभागों में भेजा जाता था। फिर दूसरा हम देखेंगे जो शाही पत्र होते थे और जो शाही घोषणाएं होती थी उनका मसौदा भी कौन तैयार करता था, दीवान इंशा का जो प्रधान है दबीर ए मुमालिक वही तैयार करता था। यहाँ पर हम देखेंगे शाही घोषणा व शाही पत्र, शाही जो पत्र है इनका मसौदा कौन तैयार करता था, इनका मसौदा भी तैयार दबीर मुमालिक द्वारा ही किया जाता था। फिर से हम देखेंगे दीवान ए इंशा का पद है जो पत्राचार मंत्रालय था, पत्राचार एक विभाग था और इसका प्रधान कौन था, दबीर मुमालिक इसका प्रधान रहता है। शाही घोषणाओं व शाही पत्रों का मसौदा किसके द्वारा तैयार किया जाता है, दबीर मुमालिक द्वारा ही तैयार किया जाता है। तथा इसके द्वारा जो सुल्तान के आदेश हैं उनको विभिन्न विभागों को सौंपना या बाहर उनको देना इसी का कार्य होता था। अगला पद हम देखेंगे दीवान ए रसालत। इसे विदेशी विभाग भी कहा जाता था, इसे विदेशी विभाग भी कहा जाता था। लेकिन इसमें कुछ हमें विवाद देखने को मिलता है। कुछ विद्वान इसे विदेशी विभाग कहते हैं कि इसका कार्य क्या था। हम देखेंगे सल्तनत के बाहर या अन्य राज्यों के साथ जो विदेशी संबंध होते थे, हम देखेंगे जो विदेशी संबंध हैं उन संबंधों की देखरेख करना व कूटनीतियाँ बनाना, कूटनीति तैयार करना भी इसका कार्य था। लेकिन अधिकतर जो विद्वान हैं इसे धर्म से संबंधित मानते हैं। दीवान रसालत को क्या मानते हैं, धर्म से संबंधित माना गया है। और RPSC ने भी एक बार इसे क्या, धर्म से संबंधित ही इसे दीवान रसालत को किया गया है। इसके दो कार्य थे, एक तो शैक्षिक व धार्मिक मामलों की जो सुनवाई थी इसके द्वारा की जाती थी। दूसरा हम देखेंगे जो विवाद होते थे, एक तो शिक्षा व जो धार्मिक कार्य है उनकी देखरेख, उनकी सुनवाई, धार्मिक मामलों की सुनवाई। दूसरा जो विवाद होते थे, हम देखेंगे जो विवाद होते थे अन्य, उनको भी इसके द्वारा सुलझाया जाता था। और ज़्यादातर विद्वान जो हैं दीवान रसालत को क्या मानते हैं, एक धर्म से संबंधित विभाग मानते हैं। उसके बाद देखेंगे हम सदर उस सदूर, अगला जो विभाग है वो कौन सा है? सदर उस सदूर। यह धार्मिक मामलों की हम यहाँ पर देखेंगे। इसका कार्य क्या था? इस्लाम धर्म का, इस्लाम जो धर्म है इसका प्रचार प्रसार करना था, इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना था और जो अनुदान से संबंधित नीतियां हैं उनको बनाना था। यहाँ पर हम देखेंगे अनुदान से संबंधित यानी जो ग्रांट है, अनुदान से संबंधित या ग्रांट से संबंधित जो नीतियां थी उसे इसके द्वारा ही सुलझाया जाता था। दूसरा हम देखेंगे एक पद और है, काजी उल कुजात। कौन सा पद है? काजी उल कुजात का पद है। यह न्याय विभाग का प्रधान होता था। क्या होता था? न्याय विभाग का प्रधान होता था। और यह सदर सुदूर न्याय से संबंधित होता था, यानी कि धर्म से संबंधित जो होते थे, धार्मिक न्याय से संबंधित होता या धर्म से संबंधित होता था। अब हम देखेंगे काजी उल कुजात है जो मुख्य काजी होता था, और काजी उल कुजात तथा सुदूर उस सदूर, ये जो दोनों पद हैं, एक तो ये वाला और दूसरा ये वाला, और ये दोनों जो पद हैं किसके पास होते थे? अधिकतर हमने देखा है एक ही व्यक्ति के पास ये दोनों पद रहते थे। कौन सा? सदर उस सदूर का व काजी उल कुजात का। दूसरा इसमें हम देखेंगे एक अन्य मुहतसिब शब्द भी हमें मिलता है, यह भी धर्म से संबंधित था। धर्म से संबंधित हम देखेंगे या नैतिकता से संबंधित, जनता के आचरण की देखरेख करना, यह भी धर्म से संबंधित है। क्या जो जनता है इस्लाम को मानने वाली वो 5 समय नमाज अदा करती है, रोजे रखती है, या इस्लाम के जो नियम हैं उनको मानती है या नहीं, उसकी जो देखरेख कौन करता था? मुहतसिब करता था। फिर से हम देखेंगे सदर सुदूर क्या था? यह एक धर्म से संबंधित विभाग था। किससे संबंधित? धर्म से संबंधित विभाग था। इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना इसका कार्य था। जो अनुदान से संबंधित जो नीतियां हैं इसके द्वारा बनाई जाती थी, या जो अनुदान की भूमि है या अनुदान दिया जाता है उसकी देखरेख भी सदर सुदूर के द्वारा ही की जाती थी। एक पद था काजी उल कुजात, यह भी न्याय विभाग का प्रधान था, मुख्य काजी होता था जो न्याय करता था उस समय। तो ये दोनों जो पद हैं वो एक ही व्यक्ति को मिलते थे, एक तो सदर सुदूर, दूसरा काजी उल कुजात। तीसरा हम देखेंगे मुहतसिब जो है यह जनता के नैतिक जो आचरण है उसकी देखभाल भी यही करता था। उसके बाद हम देखेंगे अगला विभाग है दीवान ए अमीर कोही। इस पद की जो स्थापना है वो किसके द्वारा की जाती है? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। और इसका उद्देश्य क्या रहता है? जो कृषि से संबंधित भूमि है, कृषि से संबंधित जो भूमि है उसका विस्तार करना। किसका विस्तार करना? कृषि संबंधित भूमि का विस्तार करना तथा इस भूमि से जो राजस्व वसूली है उसे सुदृढ़ करना या उसकी व्यवस्था को अच्छी तरह से बनाए रखना। फिर अगला देखेंगे दीवान ए बंदगान। दीवान ए बंदगान एक पद है, दीवान ए बंदगान, जिसका कार्य क्या था? दासों की संख्या को बढ़ाना। सबसे ज़्यादा दास जो है फिरोज तुगलक के समय हम देखेंगे दासों की संख्या को बढ़ाना रहता है तथा जो दास लोग हैं इनकी समस्याओं की सुनवाई करना, इनकी समस्याओं की सुनवाई करना इस पद अधिकारी का कार्य होता था। फिर और थे कुछ केंद्रीय अधिकारी, उनके बारे में भी हम जानकारी प्राप्त करेंगे। कुछ अन्य अधिकारी हैं, यहाँ पर हम देखेंगे केंद्रीय जो अधिकारी हैं उनके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे अमीर हाजिब जो होता था, यहाँ पर हम देखेंगे अमीर ए हाजिब जो शिष्टाचार को बनाए रखता था। दरबार में हम देखेंगे दरबारी जो शिष्टाचार है, दरबारी शिष्टाचार को बनाए रखने वाला जो अधिकारी था, केंद्रीय अधिकारी था, वो क्या कहलाता था? अमीर हाजिब। अमीर हाजिब कौन था? दरबार में जो शिष्टाचार का कार्य है वो कौन करता था? अमीर हाजिब करता था। फिर हम देखेंगे बरीद ए मुमालिक कौन सा था? बरीद ए मुमालिक।
बरीद ए मुमालिक, यह भी एक केंद्रीय अधिकारी था। यह गुप्तचर व्यवस्था को, जो गुप्तचर व्यवस्था है उसका प्रधान रहता है। गुप्तचर यानी कि जो गुप्तचर होते थे, गुप्तचर व्यवस्था जो है उसको महत्व अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा दिया गया तथा इनका जो है संगठन अच्छी तरह से किया गया। अमीर हाजिब शिष्टाचार को बनाए रखता था दरबार में। दूसरा बरीद ए मुमालिक जो होता था गुप्तचर जो विभाग है उसका प्रधान होता था। और भी होते थे, जैसे हम देखेंगे अमीर आखुर, जैसे हमने रजिया सुल्तान के समय भी पढ़ा था, अमीर आखुर जो होता था वह घोड़ों की अस्तबल जो होती थी उसका प्रधान रहता है। फिर हम देखेंगे शहना ए पील। शहना ए पील क्या होता था? हस्ती विभाग का जो प्रधान अधिकारी है। तीसरा हम देखेंगे अमीर ए आखुर, शहना ए पील। अमीर ए आखुर क्या होता था? घोड़ों का जो अस्तबल होता था उसका प्रधान अधिकारी होता था, यानी कि अश्वारोही, जो अश्व होते थे अश्वारोही या अस्तबल होता था अश्वों का जो अस्तबल होता था उसका प्रधान अधिकारी रहता था। और फिर हम देखेंगे जो हस्ती अस्तबल है, जो हाथियों का तबेला है, उनका प्रधान होता था, हस्तियों का या हाथियों का प्रधान रहता है। फिर उसके बाद हम देखेंगे तीन चार एक दो और हैं, उनमें देखेंगे मीर बहर रहता है। फिर एक कारखाना है मीर बहर जो होता था, मीर ए बहर, यह क्या होता था? नौसेना का प्रधान होता था। नौसेना विभाग जो है उसका प्रधान था। यह हस्ती विभाग का प्रधान था। और कारखाना होता था। कारखाना क्या था? जिसमें सुल्तान के जितने भी निजी कार्य हैं, अस्तबल से संबंधित हैं, हस्ती अस्तबल से संबंधित जितने भी निजी कार्य हैं, उनकी देखरेख करने वाला विभाग जो है वहाँ पे हम देखेंगे कारखाना था। फिर से हम देखेंगे केंद्रीय अधिकारी अमीर हाजिब, दरबार में जो शिष्टाचार को बनाए रखता था उसका प्रधान जो था वो क्या कहलाता था? अमीर हाजिब। फिर गुप्तचर व्यवस्था को जो बनाए रखता था उस विभाग के प्रधान का नाम क्या था? बरीद ए मुमालिक। बरीद ए मुमालिक ज़्यादातर पूछा जाता है। और दूसरा हम देखेंगे अमीर आखुर, जो अश्वारोही या असब का अस्तबल होता था, घोड़ों का अस्तबल होता था, उसका प्रधान अधिकारी होता था अमीर आखुर। शहना ए पील हस्ती विभाग का प्रधान होता था। फिर था मीर ए बहर। मीर ए बहर क्या था? एक नौसेना विभाग का प्रधान रहता है, जो उस समय हमें जानकारी देता है कि सल्तनत काल में नौसेना का पद रहा होगा, नौसेना रही होगी, एक जल शक्ति भी रही होगी। तो इसी के साथ ही हम इस क्लास को यहीं पर रोकते हैं। तो सभी मित्रों का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद इस क्लास को महत्व देने के लिए तथा देखने के लिए।